जारकन वेलकम टो लेर्नर्स ग्राइज एजुकेशन आज के इस क्लास में देखेंगे कंप्प्यूटर वासा ग्यान का पार्ट नूबर 47 और यह लेक्षर आपको पेपर 3 जेसी सीजेलों के एकजाम में फूर्ट पूल होगा जिसमें 20 क्वेस्टेंस पुछे जाएंगे और इस क्वेस्टन केरीज 3 मांक्स तो आपको 60 मांक्स का या टॉपिक रहेगा सारा पार्टस आपलों विजिट कर लिजेगा प्लेश्ट्यू मिल जाएगा और पीडियफ इसका एडदर रेट लर्नर्स ग्राइज एजुकेशन टेग्राम चैनल पर फ्री और पोस्ट टॉपिक से आपका स्पेशल क्लास सुरू किया हूं 2030 एकजाम के लिए तो उसको आप लोग जरूर जोइन कीजिए का काफी प्रोटफुल डिसक्रसन उसमें रहता है और उसको अपलों को ध्यान से पढ़ना है दो तीन बार आप लोग रिविजन कर लिजेगा उसको विक मे यह देखे मैं अपर प्रिवेस एर कोश्चन उठा कर लाया हूं और सारा आपको मैं टॉपिक वाई जी पढ़ाता हूं सब टॉपिक को टच करता हूं जैसे आज की क्लास में आपको डिसकस करते चलोंगा कौन-कौन सा कोश्चन से आपके किस-किस टॉपिक से आ रहा है आपका सिलिबस में MS Office है जिसमें MS Word, MS PowerPoint, MS Win, MS आपका Excel इस सारा इंक्लूट रहता है उसका ओप्टिंग सिस्टम मेंशन है और इंटरनेट संचालने की बिदिया आपको मेंशन है तो सब जो है से टॉपिक आपका मैं कहीं ने कहीं से आपका connected है सिलिबस है तो मैं फालतू मत रखें जितना question बता रहा हूं वह अतना पर प्रेटेस कीज़ें तो question अचलिया question को देखते हैं अब miniature graphical representation of files, folders, programs और other items in a GUI based operating system तो बोला जा रहे है कि miniature graphical representation होता है file का folder का graphical representation करने के मतलब इतरा से कुछ आपको चीज़ देखने को मिलेगा छोटा चीज मैं उसको दिखाते है कि इसको file को folders को program को तो इसको आखिर कहते हैं जिसे देखिए यह आपको VLC media player देख रहा होगा तो इसको आप लोग इसको जैसे ही देखेंगे तो समझ जाएंगे कि जो ह इसके information है कि क्या है यानों उसके बारे में जैसे आपको information दे रहा है as a icon तो उसको आइकन बोलते हैं तो उसका अनाम आइकन है ध्यान रखेगा तो यह graphical user interface होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है अंसर इसका यह आइकन हो चाहेगा दिखें रीबन आप लोग देख अब आपको देखने मिलेगा तो इसको रीबन कहा जाता है ओके हो कि कोई डाउट इसमें नहीं रहा होगा ओके यह सब आइकन दिख रहा है यह आप आइकन नहीं बोल सकते हैं तैब इस अब दिख रहा होगा अलालाग function करने के लिए होता है क्योंकिक एक से आपको प्रोप तो control प्लस इन होता है ना new document को खोलना है तो control प्लस इन होगा आईए कुछ shortcut की देख लेते हैं ms word में control प्लस ही होता है all select करने के लिए control प्लस भी बोल्ड होता है ध्यान रखी का बोल्ड साच question भी है तीन तरद से ms word में आप लोग बोल्ड कर सकते हैं डिसकस करेंगे आज control प्लस इसे बहुत दीज़ीए copy है t j j hootा है से default font set करने के लिए control प्लस इस तो central alignment के लिए important है control प्लस जो e होता हों center alignment होता है तिकना आपको alignment का type आप बताया था control plus e find करनी को लिए control plus h replace करने के लिए control plus h replace रूप इस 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 लिख दी आप लोग इस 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 लिखा जाता है E T A L I C. मैं टोर्ट लिखा जाता है. तो आपको ये टैलिक हो जाएगा. Control plus J justify करने के लिए हो जाता है. ये ये एक type of alignment है. Control plus के hyperlink. एक question निक पॉटेट में बता है. कि hyperlink करने के लिए किस shortcut के पर्यूख के जाता है. तो control plus है. हाइकर हाइपर लिक में आपको टेश्ट भी हो सकता है को इमेज भी हो सकता है छिक है ध्यान रखेगा ऊसको पड़ाना एंकृज करना है तो आप तो फो बढ़ायेगा Ctrl plus in जो कि answer था नीड को open करने के यूज़ किया जाता है और Ctrl plus ओ जो हैसे open करना है किसी चीज़ को Ctrl plus P जो है से print करने के लिए ध्यान दिजेगा Ctrl plus P जो होता है से print करने के लिए यूज़ किया जाता है Ctrl plus आपको क्यों देखनों भी लेगा add a space after paragraph उसके बाद Ctrl plus आप बता दिया था Ctrl plus से Save Edge का option होता है Save और Save Edge में जो हैसे आपको अंदर होता है ठीक ना Save Edge मतलब जब फाइल का आप लोगना rename करके save करना होता तब उसको बोलता है सेव हैज उसकषब Ctrl plus T जो होता है से left को बढ़ाने के लिए उच किया जाता है उसकषब यू हो चांदरलाइन के लिए उसकत Ctrl plus भी paste होता है अब Ctrl plus W क्लोज करने के लिए Ctrl plus 6 कट करने के लिए Ctrl plus Y replace या redo करने के लिए, sorry, repeat या redo करने के लिए, धान दी जैका control प्लस जेट undo होता है, तो undo को फिर से जो करना है, या थावत, तो इसको आप लोग, जैसे control प्लस वाइद बाद देजे तो वह redo हो जाए, undo को, dash is the core of the operating system, it provides basic services to all other parts of the operating system, बोला चारहे, कौन जैसे core होता है, operating system का, तो वह होता है, kernel, तो kernel जो होता है, core या heart बोला जाता है, operating system का, दुनिया के देखी कोई भी operating system होगा, वह इसका नाम ही system है, यानि कि है system software हैगा, इसमें इफिन बर्स मत रगेगा, छाटने के लिए आता है, कौन जैसे application software है, और कौन जैसे एक system software है, तो देख लिए जगे, यह तो clear हो गया, एक होता है, sales जो के option में है, तो यह interface provide कराता है, user और kernel के बीच में, उसी को sale का आजाता है, और nerve center जो होता है, computer का control उनको बला जाता है, CU को, और CU आपको पता होगा, CU के साथ, EMU और ALU, तीन तो answer इसका D हो गया, बागी option system को देखेगा, user, जो user होता है, hardware के बीच में, एक interface provide कराता है, इसको ध्यान रखेगा, यानि कि जितना भी आप लोग काम कर रहा है, तो service जो दे रहा है, वो option system ही है, ध्यान दीजेगा, option system के बिना कुछ नहीं चलेगा, system भी जो ऐसे boot नहीं हो option system, तो computer खराब हो जादा है, तो उसमें operating system जिसे डलवाना पड़ता है, ठीक है, इसको देख लीजेगा, वो खराब हो गया, सारा कानी कातम, ध्यान दीजेगा, जितना भी system software है, जितना भी application software है, वो option system के बिना नहीं चलेगा, इसको देख लीजेगा, What is an assistive technology or service in buying or selling a product on the internet call, point of sale, उसके बाज e-banking है, e-commerce है, फिर cloud service है, तो answer इसका e-commerce हो जागा, ठीक ना, e-commerce मतलब होता है कि बेचना और खरिदना, तो business to business होता है, आपको पढ़े होंगे, business to customer होता है, इस customers to consumer होता है, consumer to customer होता है, consumer to business होता है, इस तरह का जो हैसे, चलता है services, तो उसमें e-commerce होता है, यानि कि sale और purchase किया जाता है, ठीक है, goods का, और services का भी किया जाता है, तो e-commerce आपको देखने को मिलेगा, तो होता है, जिससे कि आपने वेबसाइट, बहुँ जदा famous है, Amazon हो गय इस चारो खन देगा, मिंद्रा दे रिया, उसके बाद फिलिपकाट दे दिया, Amazon दे दिया, और एक आपको Picasso दे दिया, तो Picasso क्या होगा, यह image reading software है, तो यह अलग हो चाएगा, समझ गया है, तो ध्यान रखेगा, और इस तरह कोश्चन तो आपको उने reasoning में पूछा जाता है, तो computer का general science हो, general knowledge हो, इसका knowledge भी आपको रखना होगा, reasoning को कुछ-कुछ question के लिए, chrome, office, safari या फिर internet, explore, तो answer इसका भी हो जाएगा, MS office है, उसी को बुला गया है, सिर्फ office, और MS office का कुछ मतलब एक तो होता नहीं, इसमें कि अलग बताओं कि इसका क्या काम है, अब MS office में क्या होता है, MS word होता है, word processing software है, MS PowerPoint है, presenting software है, MS Excel है, data processing software है, तो अलग-अलग कामों के लिए, MS office है, एक चीज़ इसमें नहीं होता, अलग-अलग application software आपको देखने को मिलेगा, बाकि chrome, safari और internet explorer, सारा का सारा जो ऐसे web browser के example है, ध्यान कीगा, chrome 2008 में था, this is launched by google, and this is the most used web browser in the world, और safari is at number second in the world, it is launched by Apple, तो Apple को इसको जैसे launch किया गया है, यह बोल सकते हैं, किया गया था, और यह second most web browser है, फोल्ड में, answer is B, office बाकि से different है, electronic device that converts a computer's digital signal into analog format for transmissing over a phone line is called, तो इसको नव मोडम कहा जाता है, इसको नव फूल फूम भी होता है, देखेगा, तो इस रस लिखा जाता है, मोडम को, modulator, demodulator, तो इसको देख लिजेगा, और internet से connect करना होगा, question पुछेगा, कि internet से connect करना है आपका computer को, तो किसका यूज किया जाएगा, तो वहाँ भी modem का यूज किया जाता है, तेक ऐसा है यूज कि डिजिनल सिगनल को analog format में convert कर जाता है, ताकि उसको आप लोग ये जगा सा दूसरे जगा transmit कर सके, तो वह modem होता है, जो network interface card जो होता है, यह जो होता है, कॉम्पूटर को computer से connect करने के लिए यूज क जाता है, answer इसका modem है, फूल फॉर्म देख लीजेगा, in which generation of computers are integrated circuits used for the first time in their CPUs, तो इसको न थर्ड जनेरेशन में आया था, क्या था, integrated circuit है न, या, थर्ड जनेरेशन में आया होगा, पहला generation में आप लोग देखेगा, तो क्या था, vacuum tube था, फोस्ट जनेरेशन में, सेकेंड ज GS 1971 रहेगा, तो 1970 देखक में, और उसके बाद चलता है, ULSI, यानि कि Ultra Large Scale Integration, इसको ध्यान रखेगा, तो फॉर्स्ट जनेरेशन में इंपोर्टेंट रहता है, vacuum tube से में यूज किया गया था, और अभी जो हैसे ULSI, यूज किया जाता है, Ultra Large Scale Integration, और तो काफी ज़्याद आर्ट जो ही कि Ultra Large Scale Integration, जो फॉर्स्ट जनेरेशन अब कम्पूर्ट था, उसका टाइम प्रेट देख लिए जगा, 1946 से स्टाट हुआ, था, आंसर इसका 3 है, कोच्छन इसको पुछा ही जाता है, easy question है, लेकिन पुछा ही जाता है, which of the flowing is not a part of CPU, इन में से CPU का कौन एक पाट नहीं है, एलियो, Control Unit, फिर Memory Unit या फिर माउस, तो माउस इसका पाट नहीं है, साथ मुझे लगता है, आज ही क्लास में discuss मैं कर दिया हूंगा, कि जो हैसे CPU का 3 पाट होता है, अरिथमेटिक लोजिक यूट, Control Unit और Memory TNA की MU, इसको ध्यान रखेगा, तो यह CPU का पाट है, brain of computer होता है, करता है, बहुत फास एक मेमरी है, बहुत फास का यह सबसे फास मेमरी होता है, computer का, ठीक है, यह सब RAM का ही पाट है, cache memory, रजिटर मेमरी, आनसर इसका D mouse हो गया, mouse जो एसे एक pointing device है, ठीक है ना, Douglas Angel Bird के द्वारा जो हैसे mouse को जो हैसे invent किया गया था, Douglas Angel Bird, याद रखे का, और keyboard क क्रिश्टोफर लाथम सोल्स, और फादर अफ टाप रैटर भी क्रिश्टोफर लाथम सोल्स ही कहा जाते है, फिछे तो फ्लूइंग इस नोट अप हाडवेर, यह से कौन एक हाडवेर नहीं है, इसको आप टूच कर सकते हैं, लेकिन DBMS को जहांसे टॉच नहीं कर सकते हैं, यह सबन मेरेश हैं, यह सारा जो और सा को रहें कि मैनेज करेंगे हम, लोड़ाया ना डावेस मैरेश को मैनेज करने कामिक करता है, बागी हो हर्डवेर आपको टॉच कर सकते हैं, थिक है जब इसका आपको hard copy होगा यानि कि print कर वा लेंगे तक विछे तो flowing is not related to the computer computer से कॉंपूटर कीबोर से कॉंपूटर नहीं है क्योंटी function की नुमरी कीपड है आपको इस मास्टर की जैसा कुछ आपको जो ऐसे कीबोड पर आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन क्योंटी कीबोड आता है तो आपको टैप की होंगे तो पता होगा function की जाता है जो की 12 होता है नुमरी कीपड आता है जिसमें आपको इंपूट के लिए जाता है कीबोड मॉक्स दोनों इंपूट डिवाइसे हैं फिच और फ्लोईंग वर्ट्स और एक्स्प्रेशन और एक्रोनेम इस एक्रोनेम्स इस नोट रिलेटेटेट तो आंशर इसका जो हो जाएगा वह जाएगा फ्लेट पैनल फ्लेट पैनल जो है से रिलेटेट नहीं है कोंपूटर प्रिंटर से जो अध्यक्रीका जो पार्ट है उसमें टोनर उसका बहुत क्याटरीज है इस पूलर है एज है गैट्स है सिट फीडर है कुछ पार्ट होता है जब कोई की चीज पर्Week करना है तो प्रेंट करने में नहीं करता है उस टाइयम को रहने से पहले रहता है कि इसको परिंट करना है तो इसको डेнगे ठीक है बागी टोनर को देख लिजेगा टोनर Notice कोक्त ही इसका आंक को प्लोटर सारा जोए से एक आटपूर्ट डिवाइस है तो जो हम लोग नमबर और पिक्सेल में मेजर करते हैं ध्यान रखेगा आए कुछ देख लिजेगा इंफर्मेशन resolution होता है कि capacity होता है sensor का जो कि बताता या उज़र्ब करता है कि किसी एक object को small object को कितना अपलोग किलिएर ली देख पा रहे हैं ध्यान रखेगा वह हुता है pixel जिसका बैइल पह् righteous एक पैसेल जैदा होगा समय लिजेगा इसका resolution उतना ही कम होगा क्योंकि resolution होता है inversely proportional to pixel ध्यान रखेगा और pixel होता है smallest unit of image image का smallest unit होता है और pixel से question एक बना था आपको याद होगा जब बताया था कि जब image को अपलो बहुत बड़ा million times बोल दीजिए आपने thousand ये लाक टाइम बोल दीजिए है ठीक है आंसर इसका number of pixels हो जाएगा और resolution को मेंजर किया जाता है pixel में ध्यान रखेगा और जिसका pixel जितना ही ज्यादा होगा उसका resolution उतना ही कम होता है कि वहीं question आगे है जो की question आपको सुरुवात में पूछा गया था question है which the flowing ports can be used to output and audio signal इसका answer हो जाएगा HDMI HDMI होता है आपको high definition multimedia interface इसका यूज कहां पर करते हैं तो कोई एक audio है क्या वीडियो है audio वीडियो को आप लोग जो ऐसे टीवी पर जो है किसी monitor पर किसी projector पर चलाने के लिए जो ऐसे यूज किया जाता है तही एक adapter यूज किया सकते हैं और उसको देख सकते हैं को किसरा का audio या वीडियो फाइल है फुल फाइंपोर्टेंट रहाएगा HDMI high definition multimedia interface ठीक है समझे है तो answer is का हो जाएगा see on send developed macOS तो macOS को बोला जा रहा है कि कौन डेवलप किया था तो सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगा ठीक है फोन के लिए नहीं तो अपको बता होगा अप्टिंग सिस्टम है वह विंडोस है और सब ज़्यदा मार्केट में आपको विंडोस ही देखने को मिलेगा ना लाइस्ट फ़र्जन जो विंडो का विंडोस 11 है जो कि माइक्रोसवट को फॉंड किये थे ठीक है 1975 में और इसका पहले सिस्टम आया था 1983 1985 में आया था पहले सिस्टम 985 और लेकिन एमेस वट जो देखेगा वन 93 में था विचर्द फ्लोइग इस फंक्षन आप दोन संक्षन का है, वाक्स का काम होता है, वाकि से बहुत रहा चीज आपको डिसकस कर दिया था, के बारे में एक system software है बाकि देख लीज़ेगा फिच्छ फ्लॉइंग एक्टिविटी इस बेश्ट दन यूजिंग MSWord का यूज़ करके आप लोग क्या बना सकते हैं MSWord का यूज़ करके बेश्ट होता है कि आप लोग अगर कोई करना है फाइल कोईट एयर करना है इस का साइन सरोगा रिपोर्ट करना है ठेक है कोई टियार करना है में बनाना ऐसे कोच्छन कुछ है का तो एमेस वर्ड लगाईएगा कि इमेस वर्ड 2016 के बारे में बात किये जा रहा है तो आपको ना होम टैप में देखने को भी लगा तो होम टैप का परियों करके जो है आप लोग इसको यूज कर सकते हैं किसी जो से वर्ड को बोल्ड जैसे यह पर लिखा हुआ है कि वर्ड यू कन मेक योर्टेस्ट वोल्ड इन थ्रीवेज इमेच वर्ड में जो है तीन तरई से लeãyr को बोल्ड किया जा सकता है जैसे देखि यूज T लॉड वर्ड यूज और शॉंẽ ने आ किसमें से आपको ओड़ वर्ड चूज करना है से रोम हार्डिस्मूीर अपको सब्सक्राइब तो यह आंसे होगfully करेका लाइक है लेकिन 20 근burg में तेख रहा था कि तरुटे Cute आप आल्लएड dating कॉपर के से त्टम क्यूंड आजारा है राण्ड कॉपर करís धैना है तो जो important question था उसी कोठाएगा 30 में से मातर 18 question था जो आप लोग के काम का था बागी question आप लोग को पता होगा अगर सारा लेक्चर देखे होंगे तो ठीक है मिलते हैं फिर next class में वीडियो के लाइक जरू देजेगा कोई भी दिगात आएगा तो context में जरू बताएगा और सामको एक और लेक्चर आपको मिलने वाला है जो कि होगा JCC का इस्टनोग्राफर और एक साइज का English ठीक है तो आपको लिए आपको वेट कर सकते हैं पकिस आपका question का answer कुछ-कुछ होगा तो आपका देदिया जाएगा मिलते हैं फिर next class में वंदे भारतम जय झाल जड़ेंडन वर आपको वेटाबा ज्सक्रावीच को भारतम जबा आपको वेटास जड़ें पारतम जड़ेंदिया जड़ेंद्वा जड़ेंस सवयम सॉवाद्षाटर दड़ेंद्टर ग्र आपको वेटा ज़ सबने वे नवीग किस आपकंट ranks 20 और 60 और 60 ड़ मौने